प्यारे बच्चों एक बहुत बड़ा क्वेशन बच्चों का सर नेवी SSRMR इंटेक 0-2-2023 एंटेक 0-1-2024 फाइनली उसका रिजल्ट कब अपडेट होगा PSL फस्ट आचोगी है नेवी SSRMR की 0-2-2023 की सेकंड लिस्ट सर कवाएगी Officially है सबसे बड़ा क्वेशन है मैं आपको प्रूव के साथ में सारी चीज़ें बिलकुल कलियर करने वाला हूँ सबसे बड़े क्वेशन बच्चों के सर NCC वालों का क्या होगा रिजल्ट आया कि नहीं आया सर Officially क्या Update है हुआ या नहीं हुआ PSL आएगी या नहीं आएगी बिना Time Based के फालतू की बिना बातें किये सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ जो बच्चे एक्जाम में फेल हो गए है जो बच्चे एक्जाम में फेल हुए है जिनका रिजल्ट नहीं खुला है उनके लिए बहुत बड़ी खुसकबरी है वो खुस हो जाईए कि अभी आपका रिजल्ट इसी महीने लास्ट में फिर से एक और लिस्ट आ रही है आपके सामने दो लिस्ट होंगी और मैं आपको इसका बिलकुल एक दम प्रूफ दिखा देता हूँ यह ओफिशल ही दिखा रहा हूँ मैं आपको ऐसा नहीं है कि यह मैं ही दिखा रहा हूँ आपको साथ पता भी होगा लेकिन बट मैं सारी चीज़ें आपको ओफिशल करने वाला हूँ इंडिया नेवी की official website खोली हमने official website पर क्या लिखा हुआ आ रहा है candidates placed in provisional select list first जो candidate provisional है for agnivir ssr mr 0 second 2023 batch वो notify कर दिएगे mail और sms के द्वारा उनका result आ गया है PSL second ये बहुत बड़ा question है ये बहुत बड़ा question है मैं इस पर रोक रहा हूँ यहाँ पर PSL second clear लिखा हुआ यहाँ पर ये देखिए PSL second of 0 second 2023 and PSL first of 0 first 2024 will be notified separately अलग अलग आएगी ये बहुत important बात है नेवी ने officially बता दिया है PSL 2 ये official आ चुका है प्यारे बच्चे कि PSL 2 ये PSL जो 2 आएगी किसकी कौन से इंटेक की 0 second 2023 और 0 first 2024 की PSL first दोनों अलग लगाएंगी officially आप जाकर देख सकते हैं और एक और बड़ी update जो साथ कोई आपको नहीं बता रहा है sir joining का procedure क्या रहेगा मैं आपको joining का भी बता देता हूँ clearly Navy ने कर दिया है joining sir training कब होगी training for agnivir ये clearly लिखा हुआ है मेरे बच्चे training for agnivir 0 second 2023 batch would commence in November 2023 November में होगी जिनका result आचुका है सुरू होगी 17 November से बोलाया गया है चिलका पर and training for agnivir 0 first 2000 पहले जो 24 वाले batch की April में होगी लेकिन यहां सबसे बड़ा question है कि sir जो 0 second batch है 2023 की जिसकी PSL आनी है उसकी training कब होगी क्या वो नवंबर में होगी अप्रेल में प्यारे बच्चे वो training अप्रेल में होगी यह मैं clear कर रहा हूँ वो training अप्रेल में होगी इस बात का याद रखियेगा जिसका result नवंबर में आ रहा है यह भी मैं clear कर देता हूँ जिसका result क्या रहा है नवंबर में आ रहा है यह बात आपको मैं बता रहता हूँ अब सबसे बड़े 3 question बच्चों के सर, सबसे पहला question जो PSL है सबसे पहला question बच्चों का ध्यान से देखिए एक बार फटा फट से सबसे पहला question हम चलते हैं सर, सबसे पहले तो नेवी ओफीशली आपको message के तुरू बता दिया है कि आपके जो marks होंगे phase second के वो नवंबर के लाश तक जारी कर दिये जाएंगे phase second के marks आपके बिल्कुल बता दिये जाएंगे आपके obtained marks कितने हैं और आपके cutoff कितने पर गई है आपके obtained marks कितने हैं और आपके cutoff जो cutoff marks है state wise cutoff जो गई है वो कितने हैं यह officially message आ चुका है बच्चों के पास यह सबसे बड़ा update में पहले बता रहा हूँ official second सबसे बड़ा update क्या है sir second जो update है सबसे बड़ा NCC वालों का result क्या हुआ है NCC वालों का result मैं आपको बता दू clearly कुछ बच्चों का result खुल गया है कुछ का जो second list है पूरा clearly आ जाएगा परेशान मत हो यह NCC वालों सबका result आएगा प्यारे बच्चे सबका किसी जिन बच्चों का result नहीं खुला है वो बिलकुल परेशान मत होना उनका result फिर से second list में आना है यह बहुत बड़ी खुसकबरी मैं आपको बता रहा हूँ NCC वाले कुछ बच्चों का result आभी चुका है वो भी मैं आपको दिखा दूँगा मेरे पास है तीसरा सबसे बड़ा question सर पी एसल 0 second 2023 की जो second PSL second कब आएगी और 0 first 2024 की first यह 25 से 30 नवम्मर को बिलकुल confirm आ चुकी होगी मैं आपको यह date जो बता रहा हूँ वो accurately बता रहा हूँ 25 से 30 नवम्मर को बिलकुल accurately यह final हो चुका होगा तब तक आप wait कर लीजेगा please तब तक केवल wait कर लीजेगा जो PSL आएगी 0 second 2023 और 0 first 2024 की 25 से 30 नवम्मर तब तक फरजी के वीडियो फालतू की बात है और बंग करो सब ठीक है ना भाव सारे लोग आपके मजे ले रहे हैं फालतू की बात हैं बता बता करके यह final है जो PSL जारी हो जाएगी 34 सबसे important बात सर यह बताएए ट्रेनिंग का क्या चक्कर है यह ट्रेनिंग का समझ लीजिए जिन बच्चों का रिजल्ट आ चुका है 0 second 2023 उनकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई आपको पता है उनकी ट्रेनिंग नवंबर में होनी है आपको पता है नवंबर से स्टार्ट हो रही है और जो रिजल्ट नहीं आया है 0 second 2023 की PSL second का और 0 first 2024 का जो PSL first आनी है उन दोनों की training बहुत बड़ी बात बता रहा हूँ वो April में start होगी याद रखियेगा वो April में start होगी ये बड़ा question आपको बता रहा हूँ April में start होगी चौपी पांच में सबसे बड़ी बात क्या है सर next intake का वा रहा है next vacancy का वा रही है next vacancy आपको April April 2024 में नया notification आपको मिल जाएगा April 2024 में नया notification आपको मिल चुका होगा April 2024 में नया notification आचुका होगा बिल्कुल भी परेशान ना होईए ये बात आपकी समझ में आईए या नहीं आये मुझे एक बार ये clear कर दीजे यह बात आपकी समझ में आ गई है तो मैं यहां दो बाते और करने वाला हूँ जो सबसे most important है दो बाते सबसे पहले सर जिनका result खुल चुका है और जिसमें लिखा आया है you are not sought listed you are not sought listed तो वो अपने आपको ये मस समझिये कि वो fail हो गए है अरे वो intake cut off के साब से second list में उनका नाम आज चका है अभी तक जो result आया है वो 1000 vacancy के हिसाब से आया है अभी जो भरती joining होनी है अभी 3000 बच्चे और बच्चे हैं total vacancy 465 थी अभी आपको याद होगा ध्यानेक नहीं कौन कौन से intake की एक 0 second 2023 and 0 first 2024 दोनों को merge कर दिया गया था तो अभी 3000 पर और list आनी है जो PSL 2 आएगी और 2024 के आएगी तो वो बच्चे भी ना घवरा है जो not sought listed आए है और जिनका result open नहीं हुआ है जिनका result open ही नहीं हुआ है वो भी बिल्कुल परेशान ना हो उनका भी दूसरी list में 100% या 0 first 2024 में 100% आएगा ये बहुत बड़ी opportunity है इसके बाद कोई confusion बचा है मुझे comment box में बताएए मुझे आपका comment चाहिए I'll try to respond you as soon as possible लेकिन फर्जी बातों से बचिये यार लोग रोज यार इस चीज पर वीडियो बना कर आपको confuse कर रहे हैं और आपके अंदर इतना sense नहीं है कि चीजों को authentically समझ करके और उन पर काम करना सुरू किया जाए समझ पा रहे हो या नहीं समझ पा रहे हो finally officially बहुत बड़ी खुशकबरी है कि PSL भी आनी है आपकर marks भी आने है और आपकी next vacancy का आपको पता है training कब होनी है overall मैंने कुछ clear कर दिया फिर भी यार वीडियो एक percent भी पसंद आया please अभी मुझे अभी comment box में एक बार लिख दीजे जैहिन जैभारत एक बार फटा फट से लिखिए thank you so much for your continued love and support